नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू study news. आज हम इस वीडियो में नालंदा महाविश्वविद्यालय के बारे में जानेंगे कि इस university को किसने और कब बनवाया था और इसका पूरा इतिहास जानेंगे इस वीडियो में। अगर स्थापना और संरक्षण की बात करें तो Nalanda Vishvidyala को गुप्त वंश के शासक KUMARAGUPTA I ने 450 या 470 ईस्वी में बनवाया था। गुप्त राजवंश प्राचीन भारत के प्रमुख राजवंशों में से एक था। इतिहासकारों ने गुप्त राजवंश के समय को स्वर्णिम समय माना है। आप लोगों को तो पता ही होगा कि गुप्त राजवंश से काफ़ी पहले भारत में मौर्य वंश का शासन था, जिसकी नींव Chandragupta Maurya ने चाणक्य की सहायता से रखी थी। इस समय Chandragupta Maurya ने अपने साम्राज्य का काफ़ी विस्तार किया और राजनीतिक एकता स्थापित की। लेकिन मौर्य वंश के पतन के बाद तीसरी शताब्दी में तीन राजवंशों का उदय हुआ था, जिसमें मध्य भारत में नागशक्ति, दक्षिण भारत में वाकाटक और पूर्वी में गुप्त वंश का उदय हुआ था। गुप्त साम्राज्य का शुरुआती विस्तार उत्तर प्रदेश और बिहार में था और इस साम्राज्य के पहले शासक गुप्त वंश का समय 240 ईस्वी से 550 ईस्वी तक माना जाता है।
श्री गुप्त थे।
Chandragupta प्रथम के बाद इनके पुत्र समुद्रगुप्त और समुद्रगुप्त के बाद रामगुप्त, रामगुप्त के बाद Chandragupta द्वितीय जिसे विक्रमादित्य भी कहते हैं, और इनकी मृत्यु के बाद इनका बेटा KUMARAGUPTA प्रथम सिंहासन पर बैठा, जिसने Nalanda Vishvidyala की स्थापना की। नालंदा प्राचीन समय में उच्च शिक्षा के लिए सबसे महत्वपूर्ण केंद्र था। यहाँ पर बौद्ध धर्म के साथ ही कई धर्मों के और कई विषयों की शिक्षा दी जाती थी। ये विश्वविद्यालय बिहार में पटना से लगभग 88 किलोमीटर दूर राजगीर के पास इसके अवशेष मिलते हैं। आपको मैं बता दूं कि राजगीर वही स्थान है जहां पे प्रथम बौद्ध संगीति हुई थी, जो अजातशत्रु ने करवाई थी। तो ये जो है Nalanda Vishvidyala के अवशेष रा-, राजगीर के पास मिलते हैं, जिसे Alexander Cunningham ने खोजा था। मैं आपको कनिंघम के बारे में बता दूं कि ये ब्रिटिश सेना के बंगाल इंजीनियर ग्रुप में इंजीनियर थे, जो बाद में भारतीय पुरातत्व, ऐतिहासिक भूगोल और इतिहास के प्रसिद्ध विद्वान के रूप में भी प्रसिद्ध हुए। ये याद रख लीजिएगा कि इनको, कनिंघम को, Alexander Cunningham को भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग का जनक कहा जाता है। अगर Nalanda Vishvidyala की बात करें तो ये इतना बड़ा था कि यहाँ पर दस हज़ार स्टूडेंट्स की संख्या होती थी और दो हज़ार टीचर्स होते थे।
अब आप समझ सकते हैं कि कितना बड़ा विश्वविद्यालय रहा होगा। यहाँ पर भारत से ही नहीं बल्कि विदेशों से भी लोग आते थे शिक्षा लेने के लिए। कई जगह से स्टूडेंट्स आते थे, जैसे Korea से आते थे, Japan से, चीन से, Tibet से, Indonesia से, turkey से। इसका, इसकी जो ख्याति थी, इस विश्वविद्यालय की ख्याति दूर दूर देशों तक विश्वविख्यात थी और नौवीं से बारहवीं शताब्दी तक इसको अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त हुई थी। ये विश्वविद्यालय काफ़ी अच्छे ढंग से बना हुआ था, सारी व्यवस्थाएँ थी, रहने के लिए हॉस्टल्स भी थे जहाँ पे सारी सुविधाएँ प्राप्त थी स्टूडेंट्स को। काफ़ी सुंदर बना हुआ था, दीवारों पर सुंदर आकृतियाँ बनी हुई थी, बड़े-बड़े विशाल दीवारों से चारों तरफ से ये घिरा हुआ था। इसमें अंदर जाने का एक मुख्य द्वार होता था। उत्तर से दक्षिण की ओर मठों की कतार थी और इनके सामने कई भव्य स्तूप और मंदिर बने हुए थे। मंदिरों में भगवान बुद्ध की मूर्तियां थीं। केंद्रीय विद्यालय में सात बड़े कमरे थे। इसके अलावा 300 अलग से कमरे बने हुए थे। विद्यालय में सुंदर बगीचे और झीलें भी थी। जैसे आजकल के university में आप जानते हैं कि विश्वविद्यालय की सारी देखरेख और व्यवस्था कुलपति देखते हैं, इसी प्रकार से उस समय भी Nalanda Vishvidyala की सारी व्यवस्था कुलपति या उसे मुख्य आचार्य कहते थे, वही करते थे, सारी व्यवस्था देखते थे। और आचार्य तीन श्रेणियों में होते थे उस समय, जो अपनी योग्यता के अनुसार होते थे। उनकी कोई क्वालिफिकेशन होती थी उस समय, उसके हिसाब से तीन आचार्यों को या तीन कुलपतियों को रखा जाता था। नालंदा के प्रसिद्ध आचार्यों की बात करें तो उसमें एक Shilabhadra थे, धर्मपाल थे, चंद्रपाल थे, गुणमती थे और स्थिरमती थे। सातवीं शताब्दी में जब Hiuen Tsang आया था ना भारत में, तो जब वो इस विश्वविद्यालय में आया था तो उस समय यहाँ के जो कुलपति थे महान आचार्य, वो Shilabhadra थे। उस समय Nalanda University में प्रवेश पाने के लिए एंट्रेंस एग्ज़ाम देना पड़ता था और वो काफ़ी कठिन परीक्षा होती थी, जिसके कारण केवल प्रतिभाशाली व्यक्ति या प्रतिभाशाली स्टूडेंट ही एंट्री कर पाते थे। उन स्टूडेंट्स को तीन कठिन परीक्षाओं को पास करना होता था उस समय। ये विश्व का एकमात्र ऐसा विश्वविद्यालय था जहां एंट्री के लिए इतनी कठिन परीक्षा होती थी। अब आप समझ सकते होंगे कि इस university की क्या भव्यता रही होगी। यहाँ पर बौद्ध धर्म का विस्तार से अध्ययन होता था और वेद वेदांत की बातें होती थी। व्याकरण, सांख्य, दर्शन, शल्य विद्या, ज्योतिषी, योग शास्त्र, चिकित्सा शास्त्र, खगोल शास्त्र और भी कई प्रकार की शिक्षा के प्रमाण मिलते हैं कि हर प्रकार की शिक्षा यहाँ प्राप्त होती थी और कई विद्वान यहाँ से निकले। यहाँ पर किताबें पढ़ने के लिए नौ मंजिल की एक बहुत बड़ी लाइब्रेरी थी, जिसके बारे में आपने बहुत सुना होगा। ये लाइब्रेरी में, इस लाइब्रेरी में तीन लाख से भी ज़्यादा किताबें थी।
इसमें सभी विषयों से जुड़ी किताबें होती थीं। अब इन इस लाइब्रेरी को तीन भवन में बांटा गया था उस समय, जिसमें से एक था रत्न रंजक, दूसरा था रत्नोदधि, तीसरा था रत्न सागर। इन तीन बिल्डिंगों में ये लाइब्रेरी स्थित थी। यहाँ पर स्टूडेंट्स के रहने के लिए 300 कमरे थे, जिसमें वे अकेले या एक से अधिक स्टूडेंट्स रहते थे। जैसे आजकल भी आप देखते होंगे कि हॉस्टल्स में जो कमरे रहते हैं उसमें एक या दो जिस भी प्रकार से रह सकते थे, तो उस दौरान भी ऐसी ही व्यवस्था थी। और स्टूडेंट्स को किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं थी, मतलब उनके पास आर्थिक चिंता की भी दिक्कत नहीं थी, क्योंकि सारी व्यवस्था हॉस्टल में और विश्वविद्यालय में कर दी गई थी। तेरहवीं सदी तक Nalanda Vishvidyala विकास के अपने चरम पर था और अच्छा खासा अध्ययन चल रहा था। लेकिन इसके कुछ समय बाद इस पर पहला आक्रमण हुआ, जिसे हूण शासक मिहिरकुल ने किया था। मिहिरकुल भारत के इतिहास में एक हूण शासक था और तोरामन का पुत्र था। तोरामन हूण शासन का संस्थापक था। उसी का बेटा था मिहिरकुल, जो 510 ईस्वी में गद्दी पर बैठा था। इसके बाद Nalanda Vishvidyala पर दूसरा और प्रमुख आक्रमण जो हम सभी लोग जानते हैं, 1199 में तुर्क आक्रमणकारी बख्तियार खिलजी ने किया था। इसने Nalanda Vishvidyala को जलाकर पूरी तरह लगभग नष्ट कर दिया था। बख्तियार खिलजी को मैं बता दूं, ये कुतुबुद्दीन ऐबक का एक सैन्य सिपा सालार था। और कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में तो सभी जानते होंगे कि ये गुलाम वंश का पहला सुल्तान था। माना जाता है कि जब बख्तियार खिलजी ने इस यूनिवर्सिटी को जलाया था, तब यहाँ पर इतनी ज़्यादा पुस्तकें थी, जैसा कि मैंने बताया कि नौ मंजिला जो लाइब्रेरी थी और उसमें तीन लाख से भी अधिक किताबें थी, वो तीन महीने तक जलती रही थी। अब आप समझ सकते हैं कि किताबें कितनी रही होंगी। अगर Nalanda Vishvidyala के अवशेषों को देखें तो ये चौदह हेक्टेयर क्षेत्र में मिलता है। खुदाई में मिली सभी इमारतों का निर्माण लगभग लाल पत्थर से किया गया है। वर्तमान समय में यहाँ पर कुछ इमारतें बची हुई हैं। यहाँ पर कई छोटे बड़े स्तूप और मंदिर बचे हुए हैं और कुछ भगवान बुद्ध की कई मुद्राएँ और मूर्तियाँ भी बची हैं। इस विश्वविद्यालय के पास ही एक नालंदा पुरातात्विक संग्रहालय बना हुआ है, जहाँ पर खुदाई के दौरान जो भी अवशेष मिले थे उन्हें यहाँ पर रखा गया है। इस संग्रहालय में कई बुद्ध की मूर्तियाँ हैं, जिनमें से कुछ टेराकोटा मूर्तियाँ हैं और प्रथम शताब्दी के दो मर्तबान भी इस संग्रहालय में मिले हैं। टेराकोटा एक प्रकार का सेरेमिक होता है। मैं आपको बता दूं, टेराकोटा एक प्रकार का सेरेमिक होता है जिससे बर्तन, पाइप और मूर्तियां बनाई जाती हैं। जैसे आप लोग एक सुनते होंगे आज के समय में पीओपी, जिसे प्लास्टर ऑफ पेरिस कहते हैं, इससे भी बनती है ना, पुट्टी की जाती है, मूर्ति के सांचे से मूर्तियां बना ली जाती हैं। तो इसी प्रकार से टेराकोटा था, टेराकोटा सेरेमिक होता था।
और मर्तबान जो है चीनी मिट्टी के बने थे, जो गोलाकार होते हैं बर्तन, उन्हें मर्तबान कहा जाता है। इसके अलावा इस संग्रहालय में तांबे की प्लेट, पत्थर के खुदे हुए अभिलेख, सिक्के, बर्तन, बारहवीं सदी के जले हुए चावल सब रखे हुए हैं। और यहाँ पर एक नव नालंदा महाविश्वविद्यालय बनाने की तैयारी भी चल रही है या बनाया गया है, काफ़ी हद तक बन भी गया है, जिसमें पाली साहित्य और बौद्ध धर्म की पढ़ाई और शोध शुरू हो गई है। यहाँ पर विदेशों से भी लोग पढ़ने के लिए आ रहे हैं। यहाँ पर Hiuen Tsang मेमोरियल हॉल भी बनाया गया है, जिसे चीनी यात्री Hiuen Tsang की स्मृति में बनाया गया है। इसमें Hiuen Tsang से जुड़ी वस्तुएं रखी गई हैं और उनकी मूर्ति भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी। नालंदा के अवशेषों को यूनेस्को विश्व धरोहर बनाया जा सकता है। अब आप समझ ही सकते हैं कि इतना अच्छा यूनिवर्सिटी था वो भी उस दौरान, तो इसको यूनेस्को विश्व धरोहर बनाने की कवायद हमारी सरकार कर रही है। इस संबंध में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने यूनेस्को को अपनी सिफारिश भी भेज दी है। भारत सरकार के पर्यटन मंत्रालय के अतुल्य भारत अभियान के साथ मिलकर एक राष्ट्रव्यापी सर्वेक्षण के अनुसार कोणार्क का सूर्य मंदिर, आप जानते ही हैं कोणार्क का सूर्य मंदिर। कमेंट सेक्शन में बताएँ कि कोणार्क का सूर्य मंदिर कहाँ है। और मीनाक्षी मंदिर, खजुराहो, लाल किला, जो दिल्ली वाला लाल किला है मैं उसकी बात कर रहा हूँ, फिर जैसलमेर दुर्ग, Nalanda Vishvidyala और धोलावीरा, ये सभी स्थल को भारत के सात आश्चर्यों के रूप में चुना गया है। जैसे विश्व के सात आश्चर्य होते हैं जिसमें ताजमहल शामिल है भारत का, वैसे ही भारत ने अपने सात आश्चर्य बनाए जो ये हैं। इनकी फोटो आप यहाँ पर देख सकते हैं। और Nalanda Vishvidyala के नाम पर एक नए विश्वविद्यालय की नींव रखी गई है, जैसा कि मैंने बताया। प्रसिद्ध नोबेल पुरस्कार विजेता अमर्त्य सेन की सहायता से यहाँ पर 2010 में ही शैक्षणिक सत्र भी शुरू हो गया है। अमर्त्य सेन को अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार से नवाजा गया है अर्थशास्त्र के क्षेत्र में, और ये इन्हें Nalanda Vishvidyala के चांसलर के तौर पे भी नामित किया गया है। और Nalanda Vishvidyala के ज़्यादा विकास के लिए ईस्ट एशिया सम्मेलन के लगभग 16 देश Nalanda Vishvidyala के विकास के लिए सहायता देंगे, आर्थिक सहायता देंगे, सहयोग देंगे, जिसमें सिंगापुर, Japan, दक्षिण Korea, चीन शामिल हैं। हम लोग उम्मीद करते हैं कि Nalanda Vishvidyala बिल्कुल वैसी ही प्रसिद्धि और ख्याति भविष्य में हासिल करे जैसे प्राचीन समय में थी। ये एक भव्य और बहुत ही सुंदर भारत का एक सम्मानित विश्वविद्यालय था, जो भारत की बुद्धिमत्ता और शौर्य को दर्शाता है कि हम लोग कितने अग्रणी थे, कितने ही ज़्यादा इंटेलिजेंट लोग होते थे उस समय हमारे देश में। तो ये थी Nalanda Vishvidyala से जुड़ी हुई सभी प्रकार की बातें मैंने लगभग इसमें कवर की हैं। So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.